जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। कार्तिक माह में अलग अलग कथाएँ सुनी जाती है। उन्हीं कथाओं में आज मैं लेकर आई हूँ तुलसी जी की कहानी। हिंदू महीनों में कार्तिक माह का अत्यधिक महत्व माना गया है। इस पूरे माह में स्नान, दान तथा अन्य धार्मिक कार्यों को करना शुभ माना जाता है। कार्तिक स्नान के साथ तुलसी जी की पूजा का भी अत्यधिक महत्व है। इसी माह में तुलसी जी का विवाह भी कराया जाता है, जिससे कन्या संतान जिनकी नहीं होती है, वह तुलसी जी का विवाह शालिग्राम जी से कर कर कन्यादान का सुख पाते हैं। इसी कार्तिक मास से जुड़ी एक कहानी आज आप लोगों तक पहुँचा रही हूँ तो चलिए कथा को शुरू करते हैं। कार्तिक माह में सभी औरतें तुलसी जी को जल से सींचा करती थी। एक बुढ़िया भी थी जो कार्तिक माह में तुलसी जी को सींचने जाती थी। जब वह जाती तो तुलसी माता से कहती कि हे तुलसी माता, सत की दाता, मैं तेरा बिरवा सींचती हूँ। मुझे बहू दे, पीले रंग की धोती दे, मीठा ग्रास दे, वैकुंठ में वास दे, अच्छी मौत दे, चंदन का काठ दे अच्छा राज दे, खाने को दाल भात दे और ग्यारस के दिन कृष्ण का कांधा दे। बुढ़िया माँ की यह बातें सुन तुलसी माता सूखने लगी। तुलसी माता को यूँ सूखते देख भगवान ने पूछा कि हे तुलसी, तुम दिन प्रतिदिन क्यों सूखती जा रही हो? तुलसी माता ने कहा कि बस मेरे मन की बात मत पूछो। भगवान ने कहा कि मैं नहीं पूछूँगा तो कौन पूछेगा? इस पर तुलसी माता कहती हैं कि एक बुढ़िया आती है और अपनी बात कहकर चली जाती है। मैं उसकी सभी बातें पूरी कर दूँगी, लेकिन कृष्ण का कांधा कहाँ से लाऊँगी? भगवान कृष्ण बोले कि वह मरेगी तो अपने आप ही कांधा देने आऊँगा। तुम बुढ़िया माई से यह बात कह देना। इसके बाद बुढ़िया मर गई। बुढ़िया के मरने पर सारा गाँव इकट्ठा हो गया और उसका अंतिम संस्कार आने पर उसे उठाने लगे। लेकिन वह बहुत भारी हो गई, जिससे उसकी अर्थी टस से मस नहीं हुई। सभी बोले कि यह तो बहुत ही संस्कारी थी, बहुत पूजन पाठ करती थी, कोई पाप नहीं किया, फिर यह इतनी भारी कैसे हो गई? बूढ़े ब्राह्मण के वेश में भगवान आए और कहने लगे कि यह भीड़ कैसी है? तब गाँव वाले बोले कि एक बुढ़िया मर गई है, वह इतनी पापिन थी कि उसकी अर्थी नहीं उठ रही है, बहुत भारी हो गई है। भगवान बोले कि मुझे इसके कान में कुछ कहने दो, फिर वह उठ जाएगी। भगवान बुढ़िया के पास गए और उसके कान में कहा कि माई तू अपने मन की कर ले, पीताम्बर की धोती ले, मीठा ग्रास ले, वैकुंठ में वास ले, चटक की चाल ले, चंदन का काट ले, झालर की झंकार ले, दाल भात को जीवनो और कृष्ण का कांधा ले। भगवान की सभी बातें सुनकर बुढ़िया हल्की हो गई। भगवान अपने कंधे पर उसे ले गए। बुढ़िया को मुक्ति मिल गई और वो वैकुंठ को चली गई।
हे तुलसी माता, जैसे आपने उस बुढ़िया माई की मुक्ति की, वैसी सभी जैसे भगवान ने उसा उसे कांधा दिया, हमें भी देना। बोलिए तुलसी माता की जय, पुरुषोत्तम भगवान की जय, दामोदर भगवान की जय। तो यह थी कार्तिक मास में सुनने जाने वाली तुलसी माता की कहानी। ऐसी अन्य और भी कहानियाँ जो कार्तिक मास में बोली और सुनी जाती हैं, आपको चैनल पर मिलती रहेंगी। तो, तो चैनल पर बने रहिए। जो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। चैनल पर यदि आप नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे जो भी नए वीडियो आए उनका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।